कि दिखें मेरे बच्चे संद्ट महथ यह सबांट को समझे कंटेंट बहुत बड़ा है कंटेंट भाद बड़ा इसमिमर सिश्टम में फिर सिंपलिकेशन है फिर अलगेब्र हैं और इतने बड़े संद्ट को स्थारी चीजों को पकड़ के चलना ही अपने आप में भारी काम ह तो हमें इस बात को जरूर देखना चीए कि हमें क्या तो पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना और कैसे पढ़ना है इन तीनों बातों पर जरूर ध्यान होना चीए क्योंकि हम उन चीजों को पढ़ने जो आपके एक्जाम में नहीं आनी है वो भी गलत है जैसे मैंने आपको specify किया बहुत सारे ऐसे चोट-चोटे concept है जो मैं chapter wise chapter है आपको समझाता चला जाओगा जैसे मैंने अभी आपको एक नया chapter आज start करना है number of digit का तो number of digit में कुछ concept ऐसे हैं जो purely logarithm पे बेस्ट है तो उसको normal बच्चे को पढ़ने की जरूरत नहीं है normal बच्चे से इंडस हैं जो SSC की तियारी कर रहा है state police की तियारी कर रहा है state exam की तियारी करने लग रहा है T-set की तियारी करने लग रहा है वो सिर्फ question एक के जगए पूचे रहते हैं cds के जगए तो हमें बहुत सारा ग्यान नहीं लेना हमें उतना ग्यान लेना है जो हमारे एक्जाम जिस चीज के हम तेगरी कर रहा है उसमें काम आए ठीक है तो अच्छी चीज सीखनी है लेकिन वह चीज़े नहीं सीखनी जो हमारे एक्जाम में नहीं क्योंकि पढ़ने के लिए इतना सारा content है कि वहीं पूरा नहीं और हम एक्सरा चीजें पढ़के क्या करें हर चेप्टर में कुछ ऐसा भी portion है जो cat level में पूछा जाता है या ऐसे exam में पूछा जाता है जो जर्णली SSC वा state level वा इनमें वो question नहीं आते जैसे logarithm एक पार्ट होता है तो logarithm के question SSC में नहीं पूछे जाता है SSC में लोग है ही नहीं या बाकी और जो journal competition इनमें है ही नहीं लेकिन अगर आप CDS की तयारी कर रहे है मेरे बचे combined defense service अगर आप इसकी तयारी कर रहे है मेरे प्यारे बच्चों तो यहां वो कहानी पूछी जाती है तो CDS के लिए logarithm को आपको अलग से पढ़ढ़ा पड़ेगा ठीक है तो logarithm अपने आप में एक अलग से चप्टर नहीं है बलकि जो हम पढ़ा रहे होंगे उसी से related कुछ concept logarithm से भी मुद्दक्सी हो गई है अर्मानों के पंक लगे चलो एक नई उडान भरी जाए ना रोक ना मुझे ना टोक ना मुझे मन जिल की जाह में है जोक ना मुझे मेरे सफर का हम सफर अब मेरे साथ है निकल गया बिन देखें दिन क्या रात है सेलेक्शन मतलब करियर विल उड़ने का ख्वाव है अभी जाओ लोज करे करियर विल आप